अब हम यहाँ पे class 8 geography के चैप्टर की बात कर लेते हैं, जो कि यहाँ पे क्या है, Resources है। तो यहाँ पे हम क्या पढ़ेंगे, Resources and their values. तो यहाँ पे रिसोर्स क्या है और उसके यहाँ पे कुछ वैल्यूज़ हैं, उनके बारे में हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो कोई भी सबस्टेंस, मटेरियल जिसका हम प्रयोग और उपयोग करते हैं वो यहाँ पे क्या कहलाया जाता है, वो यहाँ पे रिसोर्स कहलाया जाता है। और अगर मैं यहाँ पे इसके डेफिनेशन की बात करूँ तो आप यहाँ पे लिख सकते हैं any substance, material, living things और सर्विस विच हैज़ यूजेबिलिटी और utility is called a resource. तो यहाँ पे एक्चुअली में यहाँ पे क्या है, अगर कोई भी वस्तु प्रयोग करने के लिए हमारे योग्य हो और हमारी उससे ज़रूरत पूरी होती हो तो वो यहाँ पे क्या है, रिसोर्स है। फॉर एग्जांपल, यहाँ पे एग्जांपल की बात कर लेते हैं, जैसे कि बुक्स हो गए, वाटर हो गया, एयर हो गया, ट्रांसपोर्ट हो गया, ये सारे हमारे क्या हैं, Resources हैं। अब यहाँ पे इसके कुछ वैल्यूज़ की बात कर लेते हैं। कोई भी वस्तु यूज़ करने के लिए उसकी एक वैल्यू दी गई है, तो वो वैल्यूज़ यहाँ पे क्या है, एक तो यहाँ पे इकोनॉमिक वैल्यू है, मोरल वैल्यू है और एस्थेटिक वैल्यू है। अब सबको यहाँ पे बारी-बारी से पढ़ लेते हैं कि यहाँ पे वैल्यू होती क्या है। वैल्यू एक्चुअली में यहाँ पे वर्थ को बोला गया कि यहाँ पे किसी चीज़ की यहाँ पे क्या है, कीमत होती है। तो अगर मैं यहाँ पे इसको डिफाइन करना चाहूँ तो यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, things become resources only when they have some value, a substances use और utility give it a value. तो यहाँ पे वैल्यू होता क्या है, अगर कोई भी वस्तु वो वहाँ पे रिसोर्स का काम कर रही है तो उसकी यहाँ पे क्या होगी, कुछ वैल्यू होगी। तो यहाँ पे पहले हमारा क्या था, इकोनॉमिक वैल्यू था। इकोनॉमिक मतलब यहाँ पे क्या होता है, मनी रिलेटेड होता है। क्या होता है, मनी रिलेटेड। अगर मैं यहाँ पे एग्जांपल की बात करूँ तो वो हमारा यहाँ पे क्या हो गया, मेटल हो गया। तो metals have an economic value. तो एस्थेटिक वैल्यू में यहाँ पे क्या होता है, इकोनॉमिक वैल्यू नहीं होती, इसमें कोई भी पैसों की बात नहीं होती। तो यहाँ पे होता क्या है, जैसे कि हम यहाँ पे ब्यूटीफुल लैंडस्केप और सीनरी की बात करते हैं तो इसको देखने के लिए हमें यहाँ पे कोई पैसा वैसा तो नहीं देना पड़ता। अब यहाँ पे बात कर लेते हैं मोरल वैल्यू की। तो मोरल वैल्यू मतलब जैसे कि हम अपनी फैमिली से प्यार करते हैं, हम अपने डॉग से प्यार करते हैं, हम अपनी सोसाइटी को प्यार करते हैं, तो ये हमारे यहाँ पे क्या होता है, मोरल वैल्यू में आता है। और ये तीनों हमारे यहाँ पे क्या है, वैल्यूज़ हैं। तो होप आपको यहाँ पे रिसोर्स और उसके वैल्यू के बारे में समझ में आ गया होगा। अब हम यहाँ पे बात कर लेते हैं TypesOfResources. तो कितने टाइप्स के यहाँ पे Resources होते हैं। पहला हमारा होता है Natural resources, सेकंड है हमारा human made resource और थर्ड है हमारा ह्यूमन रिसोर्स। तो जो हमारे यहाँ पे Natural resources होते हैं वो यहाँ पे क्या होते हैं, ये Resources यहाँ पे क्या करते हैं, डायरेक्टली नेचर से लिए जा सकते हैं बिना किसी मॉडिफिकेशन के। जैसे कि अगर मैं एग्जांपल की बात करूँ, जैसे कि एयर हो गया, वाटर हो गया, रिवर्स हो गए, तो ये हमें कहाँ से मिल रहा है, नेचर से मिल रहा है। और पानी हम यहाँ पे बिना किसी मॉडिफिकेशन के पी सकते हैं, हवा हम यहाँ पे बिना किसी मॉडिफिकेशन के ले सकते हैं, और यहाँ पे बाकी चीज़ भी बहुत सारी हैं जो बिना किसी मॉडिफिकेशन के हम ले सकते हैं, वो हमारे किस कैटेगरी में आते हैं, Natural resources में आते हैं। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे सेकंड पॉइंट की, human made resources की। तो जो हमारे human made resources आपको नाम से पता चल रहा होगा जो हमने बनाए हैं, जो ह्यूमन ने बनाए हैं उस रिसोर्स को यहाँ पे क्या बोला जाता है, human made resources बोला जाता है। जैसे कि यहाँ पे एग्जांपल की बात कर लेते हैं, जैसे कि हमारा स्कूल्स हमने बनाए हैं, मशीनरी हमने बनाई है, मैन्युफैक्चरिंग प्लांट हमने बनाए हैं, व्हीकल्स हमने बनाई हैं और जो आने वाली टेक्नोलॉजी वो भी हम बनाएंगे। तो ये हमारे सब क्या है, human made resources हैं। अब हम यहाँ पे बात कर लेते हैं डायरेक्टली ह्यूमन रिसोर्स के बारे में। तो human resources है क्या? अपनी फैमिली की केयर करना, अपनी सोसाइटी के साथ चलना, ये सारी कैटेगरी किस में आती है, ह्यूमन रिसोर्स में आती है। जिसमें यहाँ पे एम्प्लॉय की ट्रेनिंग हो गया, किसी को मेंटरिंग हो गया, किसी को गाइड करना हो गया, ये सारे हमारे क्या है, ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट है। इसमें हमें ह्यूमन की एबिलिटी की पता चलती है और फिजिकली और मेंटली वो यहाँ पे कितना स्ट्रॉन्ग है और वो यहाँ पे लीडरशिप कर सकता है कि नहीं कर सकता, और ये सारी चीज़ हमें किस में पता चलती है, human resources में पता चलती हैं। तो होप आपको यहाँ पे तीनों टाइप समझ में आ गए होंगे। अगर आपको फिर भी कोई प्रॉब्लम रह जाती है तो मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट्स कर सकते हैं, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो please like, subscribe and share जरूर कर दीजिएगा। Thanks for watching.